पूर्व वित्य मंत्री और कॉंग्रिस के वरिष्ट नेता पीच दमरम की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं CBI के अधिकारियों ने नोटिस जारी कर उन्हें दो घंटे में पेश होने का निर्देश दिया इस पर चिदमरम के वकील ने CBI से पूछा है कि किस कानून के तहट उन्हें दो घंटे में पेश होने के लिए कहा गया है इस पूरे मामने में और क्या क्या हुआ विस्तार से वता रहे हैं हमारे सहयोगी सिधार्थ पांडे पूर्व केंद्रिय मंत्री पीच दमरम के लिए मुश्किले जो हैं बनी हुई हैं अब भी ये तैय नहीं हुआ कि सुप्रीम कोर्ट की कौन सी बेंच उनकी बेल की सुनवाई करेगी दरसल बुद्वार सुभा ही उनके जो वकील है वरिश वकील कपिल सिबर और एक तनखा सुप्रीम कोर्ट आये थे कोर्ट नमर थी में उन्होंने अर्जी रखी थी कि जल्द से जल्द अर्जेंट हीरिंग की जाए ताकि उनके बेल के सवाल के उपर हीरिंग कर सकें लेकिन की बेल थी इक्स्टेंड नहीं की यानि की उसके बाद वो कब भी गिरफतार हो सकते हैं इन्फोर्स्मेंट डारेक्टेट सीबिया का कहना है कि वो एक एहम भागयदार है इस कॉंस्पेरिसी में जिसकी वज़े से काफी नुकसान पहुंचा है तीन सो करोड की बात की जाकि की आयनेक्स मीडिया के जो पूरा केस को संबंदित है तो उनका कहना है कि बहुत ज़रूरी है कि वो हिरासत में लिया जाए ताकि उनसे तूच्टाच की जाए लेकिन वहीं चिदामरम का हाई कोर्ट में रुक्रवाया रहा है कि वो कॉपरेट कर रहे हैं और यह सारा एक प फैसला शायद सुप्रीम कोर्ट ही तैय करेगी क्या उनको कोई रहात मिलती है अरस से या नहीं लेकिन जब तक एक केस की सुनवाई नहीं होती और कोई और नहीं आता तब तक पीछ दामरम जो है गिरफतार किये जा सकते हैं अपने घर पे भी नहीं है और वहां उनके घर भी नोटेस चिपका हुआ है इन्फोर्स्मेंट डारेक्टिर सीबियाए के तौर से कि वो जल से जल उनके सामने पेश आएं पूछतार्च के लिए सुप्रीम कोर्ट से सिधार्थ पांडे गो नियूस